जय माता दी दोस्तों, और सब कैसे हैं? I hope सब बढ़िया होंगे, हम सब भी बढ़िया हैं दोस्तों। और आज थोड़ी सी तबीयत ठीक है तो मैं अचार की तो मैंने पहले ही बना लिए हैं और रेसिपी मैं आज डाल रही हूँ। तो ये हम तुरंत डालेंगे, तुरंत खा सकते हैं। इस तरीके का मैं अचार बताने जा रही हूँ और मैंने डाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अपना प्यार और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, अपना प्यार, सपोर्ट सब बनाए रखें। और चैनल को जो भैया दीदी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें दोस्तों। तो मुझे इसी तरीके से सपोर्ट कीजिए। और दोस्तों, मैं आपसे सारी बातें शेयर करती हूँ। तो चलिए दोस्तों, अभी तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी मैं ब्लॉग दे रही हूँ। तो दोस्तों देखिएगा कितनी मेरी इच्छा है कि मैं भी थोड़ा सा आगे बढ़ूँ। तो चलिए जय माता दी दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये मिर्ची मैंने धुल के सुखा ली है और ये मिर्ची का मैं झटपट बनने वाला अचार तो ये मिनटों में बन जाता है अचार। और हम इसको जब सुबह डालो, शाम को खा सकते हैं। देखिएगा, ये कड़वी मिर्ची है, इसलिए मैं इस तरीके से काट रही हूँ पॉलीथीन लगा के, और आप अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं। और देखिएगा, ये मिर्ची मैं काट ले रही हूँ और ये काट के कतीरे वाली मिर्ची का अचार डाल के मैं दिखाती हूँ। अब मैंने ले लिया है सीजर, तो इससे और जल्दी और मिर्ची भी नहीं लगेगी। आप इसी तरीके से काट सकते हैं। तो मैं यहाँ मिर्ची का अचार झटपट बनने वाला डाल रही हूँ और आप चाहे इसमें अदरक, नींबू, चाहे जो चीज़ डाल सकते हैं, आपके अकॉर्डिंग है। तो मैं ये मिर्ची इस तरीके से काट रही हूँ। देख रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं काट रही हूँ, छोटी छोटी काट रही हूँ। और आप भी इसी तरीके से काट सकते हैं। और ये कड़वी मिर्ची है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, ये कड़वी वाली मिर्ची है। तो ये वाला अचार कड़वी मिर्ची से ही अच्छा लगता है, जो कड़वी वाली होती है। नहीं तो वो बगैर कड़वी होती है जो, जिसमें चरपरान नहीं होती है, उसका अचार ये वाला नहीं अच्छा लगता। तो दोस्तों देखिएगा, आपको मिल रही होंगे ये अचार के वीडियो, तो आप देखते रहिए। और अभी सर्दियाँ ख़त्म होने वाली हैं, तो इसलिए मैं अचार डाल के रख दे रही हूँ। तो मैं ये वाला भी अचार डाल दूँगी और आप लोगों के साथ ये वीडियो भी शेयर कर ले रही हूँ कि इस तरीके का अचार डालती हूँ मैं। देखिएगा, मैंने कट करके और सुखा दी थी ये मिर्ची, थोड़ी सी मैंने धूप दिखा दी थी। अब मैं ले लूँगी इसके लिए कुछ मसाला। तो कुछ मसाले में मैं वही सौंफ सरसों लूँगी। मैंने सौंफ और सरसों ले ली है मैंने, और अब मैं इसको हल्दी पाउडर डालूँगी। हल्दी पाउडर डालने के बाद में नमक स्वाद अनुसार डालूँगी। मिर्ची में नमक ज़्यादा लगता है तो नमक डाल दूँगी मैं। और देखिएगा, अब देखिएगा मैंने ये मसाले मिक्स कर लूँगी मैं। और ये छिलका ले लिया है मैंने, जो बिना ब्राउन विनेगर होता है, जुकाम की वजह से कुछ बोल रही हूँ, कुछ निकल रहा है। देखिएगा मैं इसको मिक्स कर लूँगी इस तरीके से और अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और ये पूरा मसाला महीन पीसें एकदम। अगर सालों साल चलाना है तो थोड़ा सा मसाला जो मैं डाल रही हूँ वही डालें, नहीं तो आप धनिया और ये सब चीज़ ऐड कर दोगे तो अचार ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि धनिया वगैरह में फंगस लग जाती है तो अचार जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसलिए मैं धनिया वगैरह नहीं डालती हूँ और जित जो मैं डालती हूँ वो आपको बता रही हूँ। तो देखिएगा, इसमें मैंने ये सिरका डाल दिया है, सिर्फ सिरका डाला है मैंने इसमें। और इस तरीके से देखिएगा, इसको अच्छी तरीके से मैं मिला लूँगी और आप भी इसी तरीके से मिला लें। अब मैं जब मिल गया है तब मैंने ये ऑयल डाला है, जो सरसों का तेल होता है ना, वो डाला है। आप भी इसी तरीके से जब मिल जाए पूरे तरीके से मसाला तब डालें सरसों का तेल। तो देखिएगा ये मसाला, और अभी मुझे कम लग रहा था सिरका तो मैंने सिरका और डाल दिया है। और जो कटी हुई मिर्ची है अब वो मैं डाल दूँगी। देखिएगा जैसे हम भिंडी काटते हैं सब्ज़ी के लिए उस तरीके से काट ली है और मैं इनको मिक्स कर दे रही हूँ। और इस तरीके से मैं इनको मिक्स कर लूँगी। और ये मिक्स करने के बाद में आप इसको रख सकते हो इसी तरीके से। आप इसको पंद्रह से बीस दिन में बन जाएगा ये अचार। अगर आप तुरंत खाने वाले हो, सुबह डालो और शाम को खाओ, तो देखिएगा मेरी तरह से आप इसको झटपट तैयार कर सकते हैं इस अचार को, जैसे मैंने कर लिया है। तो किस तरीके से मैंने झटपट अचार ये तैयार किया है मैं दिखाती हूँ आपको। तो देखिएगा ये मिक्स हो गया है और मैंने ले लिया है ये साफ एकदम कुकर। इसको मैंने पोंछ लिया, इसमें पानी नहीं है। अब मैं इसमें कुकर में ये मिर्ची भर दूँगी और कुकर में भरने के बाद में मिर्ची अब फिर मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा सिरका। जैसे मुझे बनाना है तो मैं इसमें डालूँगी आधा गिलास सिरका, आधा गिलास तेल।
दोनों चीज़ें मिला के मैं एक गिलास आधा आधा करके मैं एक गिलास कर दूँगी और फिर लगा दूँगी मैं इसमें दो सीटी। तो मैंने ये सिरका डाल दिया है और ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दो सीटी लगा के फिर मैं दिखाती हूँ।
तो ये काटे, कटी हुई मिर्ची का अचार ऐसा बन गया है और एक सीटी में, दो सीटी में ये इस तरीके का ये एकदम सॉफ्ट हो गई है, जैसे महीनों से रखा है ये मिर्ची का अचार। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है। और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल को जो भैया दीदी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें दोस्तों। तो इसी तरीके का आप भी अचार डालिए और अपने घर वालों को खिलाइए। चलिए दोस्तों, जय माता दी।